Hello everyone, welcome to my YouTube channel Associate Learning. तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी higher education की क्लासेस रेगुलर आ रही हैं, तो आज हम उसमें पढ़ने वाले हैं स्वतंत्रता के पश्चात उच्च शिक्षा, higher education आफ्टर इंडिपेंडेंस, यानी जब स्वतंत्र हो गया था हमारा भारत, उसके बाद जो हमारी शिक्षा थी, higher education थी, वो कैसे कैसे वर्क करी। उससे पहले हमने पढ़ा है कि जब हमारा देश स्वतंत्र नहीं था उससे पहले शिक्षा प्रणाली कैसी थी, वो हम पढ़ चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर के चैनल पर चेकआउट कर लीजिए। आज हमारी क्लास नाइन है, इससे पहले हम आठ क्लासेस ले चुके हैं, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप देख लीजिए, तभी आपको आगे की क्लासेस समझ में आएंगी। इसी नेट का है वो फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं, तो अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो भर दीजिए, क्योंकि जितनी जल्दी आप भरेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। जल्दी जल्दी आप फॉर्म भर दीजिए, उससे आप अपना एक काम निपटा लीजिए और अच्छे से अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। तो क्लास को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। आप हमारे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और व्हाट्सएप से भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कोई पर्सनल क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके बता सकते हैं। आज हम देखने वाले हैं कि जब हमारा भारत स्वतंत्र हो गया तो जो शिक्षा प्रणाली थी वो कैसे कैसे काम किया उसने, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन उन्नीस सौ अड़तालीस। फर्स्ट पॉइंट है, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग को राधा कृष्णन आयोग भी कहते हैं। तो यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन जो है उसका दूसरा नाम क्या है? राधा कृष्णन आयोग। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कभी-कभी आपसे राधा कृष्णन आयोग लिख करके क्वेश्चन पूछ देगा और कभी-कभी विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग करके। तो ये आपको याद रखना है कि जो university education commission is also known as a Radhakrishnan commission, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, जब देश ने स्वतंत्रता प्राप्त की तो हमारे सामने बहुत सारी चुनौतियां थीं। उनका सामना करने के लिए सुदृढ़ शिक्षा व्यवस्था का होना आवश्यक था। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो बहुत सारी चुनौतियां आई शिक्षा को लेकर, जीवन यापन को लेकर। तो बोला गया कि जब शिक्षा व्यवस्था हो उसका होना आवश्यक है, यानी शिक्षा होनी चाहिए और अच्छी शिक्षा होना बहुत ही आवश्यक था। इसलिए बहुत सारी चुनौतियां आई, एक सुदृढ़ शिक्षा व्यवस्था को बनाया गया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, सरकार ने डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में आयोग स्थापित किया। तो सरकार ने एक आयोग स्थापित किया और उसके अध्यक्ष कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है। जिसका कार्यक्षेत्र भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा व्यवस्था की समस्याओं, वर्तमान परिस्थितियों का अध्ययन, उनके सुधार एवं भविष्य की आवश्यकताओं के अनुसार सुझाव देना था। उस आयोग का काम क्या था कि जो समस्याएं हैं उनको देखना, वर्तमान परिस्थिति का अध्ययन करना कि जो हम इस समय हमारी परिस्थिति है वो कैसी है, उसमें कितना सुधार की ज़रूरत है, उनमें सुधार एवं भविष्य की आवश्यकताओं के अनुसार सुझाव देना। और उनसे कहा गया कि आप समस्याओं को देखिए, वर्तमान परिस्थिति को देखिए और उसमें सुधार के लिए हमें कोई योजना बताइए, हमें कोई सुझाव दीजिए। ये किसका काम था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के पूर्व उपकुलपति रह चुके थे और बाद में भारत के दूसरे राष्ट्रपति भी बने थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे वो किस विश्वविद्यालय के कुलपति थे और वो भारत के क्या थे, दूसरे राष्ट्रपति थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद करिएगा, लिख लीजिए आप लोग। नेक्स्ट पॉइंट है, आयोग ने 10 की बजाय 12 वर्ष की माध्यमिक शिक्षा का सुझाव दिया। तो जो राधाकृष्णन की अध्यक्षता में जो आयोग गठित किया गया था उस आयोग ने क्या किया कि 10 की बजाय 12 वर्ष की माध्यमिक शिक्षा का सुझाव दिया कि अब हम 12 वर्ष तक माध्यमिक शिक्षा को रखेंगे और कहा कि विश्वविद्यालय में प्रवेश इंटरमीडिएट परीक्षा के बाद होगा। जब हम यूनिवर्सिटी में यानी कॉलेज में अगर हम जब प्रवेश लेते हैं तो वो प्रवेश कब किया जाएगा, जब हम 12वीं तक अपनी शिक्षा प्राप्त कर लेंगे। ठीक है, तो ये सब किस आयोग के गठन, ये सब किस आयोग में हो रहा था, जो सरकार ने कौन कौन अध्यक्ष थे उसके, डॉक्टर राधाकृष्णन। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, इस आयोग ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना करके माध्यमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा के एकीकरण का सुझाव दिया। उन्होंने बोला कि जो माध्यमिक शिक्षा है और उच्च शिक्षा है उसको क्या करना चाहिए, एकीकरण करना चाहिए। उन्होंने सुझाव दिए थे। ठीक है, मानना ना मानना वो सरकार की जिम्मेदारी थी। नेक्स्ट पॉइंट है, आयोग ने अखिल भारतीय शिक्षा आयोग स्थापित करने का सुझाव भी दिया। तो जो राधाकृष्णन थे उन्होंने अखिल भारतीय शिक्षा आयोग स्थापित करने का भी सुझाव दिया। इस आयोग ने ग्रामीण विश्वविद्यालय स्थापित करने की भी अनुशंसा की कि जो ग्रामीण है, जहाँ पे गांव है, वहाँ पर भी विश्वविद्यालय स्थापित होने चाहिए। ठीक है, ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट ये है कि जो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है उसका दूसरा नाम क्या है, तो वो है राधाकृष्णन आयोग। ठीक, दूसरा है कि जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे उसको अध्यक्ष, उनको अध्यक्ष बनाया गया। किसका अध्यक्ष बनाया गया? सरकार ने बोला कि आप देखिए, वर्तमान परिस्थिति को देखिए, जानिए और उसमें सुधार में भविष्य की जो भी आवश्यकताएं उसके उसके अनुसार हमें सुझाव दीजिए। ठीक, तीसरा क्या था, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के क्या थे, उपकुलपति थे और भारत के दूसरे राष्ट्रपति भी थे। ये सभी पॉइंट आपको याद रखने हैं अच्छे से। नेक्स्ट अब हम देखेंगे माध्यमिक शिक्षा आयोग, सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन उन्नीस सौ बावन। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट है, माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में सन उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। तो जो माध्यमिक शिक्षा आयोग था यानी सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन था, वो किसकी अध्यक्षता में उसकी स्थापना की गई, तो स्वामी मुदालियर। ठीक है, लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में स्थापना की गई इसकी। कब की गई, उन्नीस सौ बावन में। इस आयोग ने ही सर्वप्रथम तीन वर्ष माध्यमिक और चार वर्ष की उच्च शिक्षा प्रणाली की अनुशंसा की थी। जो चार वर्ष की उच्च शिक्षा प्रणाली है उसकी अनुशंसा किसने की थी, डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर ने।
व्यावसायिक प्रशिक्षण संस्थानों वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर स्थापित करने की सिफारिश की। तो मुदालियर ने बोला कि जो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स भी होने चाहिए, स्थापित किए जाने चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, जो लोग हैं उनको वोकेशनल यानी कि व्यावसायिक प्रशिक्षण मिलेगा तो वो अपने काम को और अच्छे से कर पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है वस्तुनिष्ठ परीक्षण पद्धति को अपनाने की सलाह दी। नेक्स्ट पॉइंट है संख्यात्मक अंक देने के बजाय सांकेतिक अंक दिए जाने की सलाह दी। जो हमें नंबर्स में, जैसे कि वन टू थ्री में जो हमें नंबर्स मिलते थे, तो उन्होंने बोला कि उसके बजाय हमें सांकेतिक अंक दिए जाएं, यानी कि grade A B C D, ये क्या है, सांकेतिक अंक हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है उच्च तथा उच्चतर माध्यमिक स्तर की शिक्षा के पाठ्यक्रम में कुछ मूल विषय जैसे गणित, सामान्य ज्ञान, कला, संगीत अनिवार्य होने चाहिए। तो जो डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर थे उन्होंने बोला कि गणित, सामान्य ज्ञान, कला, संगीत अनिवार्य होने चाहिए, जो कि पाठ्यक्रम में होने चाहिए उच्च तथा उच्चतर माध्यमिक स्तर पर। नेक्स्ट अब हम देखेंगे भावात्मक एकता समिति, इमोशनल इंटीग्रेशन कमेटी 1961। इस समिति को डॉक्टर संपूर्णानंद की अध्यक्षता में स्थापित किया गया था। अब जो इमोशनल इंटीग्रेशन कमेटी है उसकी किसकी अध्यक्षता में स्थापित किया? डॉक्टर संपूर्णानंद। ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सी कमेटी किसकी अध्यक्षता में स्थापित की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य देश में भावात्मक एकता को बल देना था। इसका उद्देश्य क्या था? इसका नाम ही क्या है, इमोशनल इंटीग्रेशन, यानी कि भावात्मक एकता को हमें क्या देना है, बढ़ावा देना है, ठीक है। तो इसका मुख्य उद्देश्य भी यही था कि देश में भावात्मक एकता को बल दिया जाए। नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें युवाओं के लिए शैक्षिक कार्यक्रम का गहन अध्ययन किया और उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए सुझाव दिए, ठीक है। इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि इसके अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, और दूसरा इसका उद्देश्य क्या था। नेक्स्ट हम देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, national education commission, most important है ये, इसको इम्पोर्टेंट लिख लीजिए आप लोग, पूरी ये जित पूरा कमीशन ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। इसके एक एक पॉइंट को हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि फॉर्म भरना शुरू हो गए हैं, तो आप लोग जल्दी फटाफट अपने फॉर्म फिल कर लीजिए और अपनी पढ़ाई पर लग जाइए। higher education हम करा रहे हैं, वो एक दो दिन में कंप्लीट भी हो जाएगा। इसके बाद हम कम्युनिकेशन शुरू करने वाले हैं, तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल से ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, इसमें आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। तो अब हम पढ़ेंगे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, नेशनल एजुकेशन कमीशन। इस आयोग को कोठारी कमीशन भी कहा जाता है।
National Education Commission is also known as a Kothari Commission. Important point है, याद रखिएगा आप लोग। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि जो राष्ट्रीय शिक्षा आयोग है इसका दूसरा नाम क्या है, या फिर आपसे कोठारी कमीशन नाम देकर के क्वेश्चन पूछ लेगा या फिर नेशनल एजुकेशन कमीशन, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये दो अलग अलग चीज़ें हैं या एक ही चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, वर्ष उन्नीस से छियासठ में भारत की केंद्रीय सरकार ने शिक्षा प्रणाली को नया आकार एवं नई दिशा देने के उद्देश्य से विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के उस समय के अध्यक्ष डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। सरकार ने बोला, सरकार ने सोचा कि सर, नई शिक्षा प्रणाली, शिक्षा को हमें नया आकार देना चाहिए, तो उन्होंने क्या किया, एक आयोग गठन किया और उसके अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी। इसके केवल कुल सत्रह सदस्य थे। अब ये जो आयोग गठन किया गया इसमें कि, कितने सदस्य थे, सेवनटीन, ठीक है, सत्रह सदस्य थे, छह विदेशी वर्ग के थे। इसके लिए कार्यकारी दल वर्किंग ग्रुप भी बनाए गए। नेक्स्ट पॉइंट है, इस आयोग को भारत के शिक्षा इतिहास में आज भी सर्वाधिक गहन अध्ययन माना जाता है। ये जो हमारा कमीशन था ये इतना इम्पोर्टेंट था, इतना अच्छा था, इसमें इतने अच्छे अच्छे बदलाव किए गए कि ये आज भी इतना ही पॉपुलर है, इतना ही इसको इम्पोर्टेंस है अभी तक, इसीलिए इससे ज़्यादा क्वेश्चन लिए जाते हैं। जिसने अपनी रिपोर्ट में सामाजिक बदलावों को ध्यान में रखते हुए सुझाव दिए। नेक्स्ट पॉइंट है, इस आयोग को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास education and national development report के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि इस आयोग को, यानी कि जो हमारा कोठारी आयोग है, उसको शिक्षा और राष्ट्रीय विकास के नाम से भी जाना जाता है। आयोग की आयुक्ति के निम्नलिखित प्रयोजन थे। फर्स्ट है, शिक्षा, विज्ञान और तकनीकी में सुधार किया जाए। तो दौलत सिंह कोठारी ने बोला कि शिक्षा में, विज्ञान में और तकनीकी में सुधार किया जाए, राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली का विकास हो, धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र की शिक्षा, यानी कि किसी भी धर्म के प्रति भेदभाव ना किया जाए, किसी भी धर्म का बच्चा स्कूल में आकर के पढ़ सकता है, कॉलेज में आकर के अपनी शिक्षा ग्रहण कर सकता है, तो धर्म निरपेक्ष देश बने हमारा। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा में गुणात्मक विकास। शिक्षा में विकास हो, डेवलपमेंट हो, शिक्षा स्तरों का विकास, शिक्षा के स्तरों का भी विकास किया जाए। तो ये सभी उन्होंने क्या दिए, प्रयोजन। नेक्स्ट पॉइंट है, इस शिक्षण आयोग की मुख्य अनुशंसाओं का वर्णन निम्न प्रकार से किया गया है। फर्स्ट है, राष्ट्रीय शिक्षा एवं अनुसंधान परिषद एनसीईआरटी को भारतीय स्तर पर विद्यालयीय शिक्षा का भार सौंपा जाए। तो जो दौलत सिंह कोठारी थे उन्होंने बोला कि जो एनसीईआरटी है उसको क्या किया जाए, विद्यालय की जो शिक्षा है उसका पूरा भार एनसीईआरटी को सौंप दिया जाए।
नेक्स्ट उन्होंने बोला कि जो केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड है यानी केब है और अधिक अधिकार दिए जाएं। जो केब है यानी कि central advisory board of education है, उसको और भी अधिकार दिए जाएं, ठीक है। तो उन्होंने दो चीज़ें ये बोली। तीसरी चीज़ उन्होंने क्या कहा, शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय माना जाए, शिक्षा को क्या किया जाए, नेशनल मुद्दा माना जाए, उसको ये माना जाए कि बिना शिक्षा के हमारा देश प्रगति नहीं कर सकता है। जब हम ये मानेंगे कि जब हमारा देश शिक्षा के बिना कुछ कर नहीं सकता, तब हम शिक्षा को ज़्यादा बढ़ावा देंगे, उसके प्रति ज़्यादा सोचेंगे और विचार विमर्श करके हम एक ऐसा निष्कर्ष निकालेंगे जिससे शिक्षा बहुत ही उच्च स्तर पर पहुंच जाए, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय माना जाए, इसके लिए राष्ट्रीय सरकार नेशनल एजुकेशन नीति बनाए। उन्होंने एक नीति का बोला कि कौन सी नीति बनानी चाहिए हमें, नेशनल एजुकेशन नीति, तथा राज्य सरकार स्टेट एजुकेशन एक्ट बनाए। जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या बनाए, नेशनल एजुकेशन नीति बनाए, और जो राज्य सरकार है वो क्या बनाए, स्टेट एजुकेशन एक्ट बनाए। तो उन्होंने दो चीज़ें ये बताई कि ये दोनों चीज़ें बननी चाहिए, और उन्होंने बोला कि एनसीईआरटी को विद्यालय शिक्षा का भार सौंप दिया जाए और जो केब है उसको और अधिक अधिकार दिए जाए। फोर्थ नंबर पे तीन वर्ष के डिग्री कोर्स और चार वर्ष के ऑनर्स डिग्री कोर्स का प्रस्ताव। जो कोठारी थे, दौलत सिंह कोठारी, उन्होंने बोला कि तीन वर्ष का डिग्री कोर्स होना चाहिए और चार वर्ष का ऑनर्स डिग्री कोर्स, ठीक है, इसका भी उन्होंने प्रस्ताव रखा। नेक्स्ट पॉइंट है, उच्च शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए भारतीय शिक्षा सेवा प्रारंभ करने का सुझाव, इंडियन एजुकेशन सर्विस। उन्होंने बोला कि उच्च शिक्षा प्रणाली की अगर गुणवत्ता को बढ़ाना है, उसकी क्वालिटी को बढ़ाना है, तो हमें क्या करना चाहिए, भारतीय शिक्षा सेवा का हमें गठन करना चाहिए, इंडियन एजुकेशन सर्विस हमें देनी चाहिए और उसका प्रारंभ करना चाहिए। तो उन्होंने बोला कि उच्च शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसके सुधार के लिए हमें काम करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्र सकल घरेलू उत्पाद का छः प्रतिशत शिक्षा पर खर्च किया जाना चाहिए। ये सबसे बड़ी बात उन्होंने बोली थी और इसको माना भी गया। दौलत सिंह कोठारी ने बोला कि केंद्र जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करे, सकल घरेलू उत्पाद का छः प्रतिशत शिक्षा पर खर्च करे, शिक्षा पर खर्च करना चाहिए। ये उन्होंने क्या दिया था, सुझाव दिया था। राज्य सरकारें भी अपने बजट का छः प्रतिशत इस पर खर्च करें। तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही छः छः परसेंट किस पर खर्च करें, शिक्षा पर। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये बहुत बार क्वेश्चन इससे पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, केंद्रीय सरकार एवं राज्य सरकार उच्च शिक्षा पर तथा राज्य सरकार प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान दे। तो दौलत सिंह कोठारी ने बोला कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट है दोनों मिलकर उच्च शिक्षा पर क्या करेंगी, ध्यान आकर्षित करेंगी, ध्यान देंगी। और जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है यानी कि राज्य सरकार है वो प्राथमिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा दोनों पर ही ध्यान देगी। ये सभी उनके सुझाव थे।
नेक्स्ट अब हम देखेंगे कुछ विशिष्ट विद्यालयों में शिक्षा के कार्यक्रमों के लिए शिक्षा विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन को स्थापित करवाएं जाने की अनुशंसा की। नेक्स्ट पॉइंट है, जब राज्यों ने कॉम्प्रिहेंसिव कॉलेजेस को शिक्षण ट्रेनिंग के लिए स्थापित किया जाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है, अध्यापकों के लिए अलग से न्यूनतम वेतन लगाया जाना चाहिए। अध्यापकों को भी न्यूनतम वेतन मिलना चाहिए। कोठारी आयोग ने पाठ्यक्रम में सुधार, अन्वेषण, नेतृत्व, सक्षम जनशक्ति, समानता और सामाजिक न्याय के संदर्भ में अपनी अनुशंसाएं दी। तो उन्होंने ये सब किया, उन्होंने पाठ्यक्रम में सुधार किया, उन्होंने समानता पर ध्यान दिया, क्योंकि उन्होंने बोला कि धर्म निरपेक्ष बननी चाहिए हमारी जो शिक्षा है, ठीक है। इस आयोग का उद्देश्य देश में ऐसी शिक्षा प्रणाली का सृजन करना था जिससे युवा वर्ग लाभान्वित हो और देश की प्रगति में अपना योगदान दे सके। देश है वो प्रगति कर सके, जो युवा है वो उसमें क्या कर सके, अपना पार्टिसिपेट कर सके। युवा इतना शिक्षित होना चाहिए कि वो अपने देश को डेवलप करने में अपनी भागीदारी दे सके, ठीक है। इसीलिए जो हमारी कोठारी आयोग है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इससे बहुत सारे क्वेश्चन भी पुटअप किए जाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे त्रिभाषा सूत्र, tri language formula. Tri language formula किसने दिया है पता है आपको? कमेंट करके बताइएगा कि जो त्रिभाषा सूत्र है वो किसने दिया है, ठीक है। वर्ष 1968 में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने राज्यों के साथ विचार विमर्श करके त्रिभाषा सूत्र की घोषणा की, जिसके अनुसार हिंदी भाषा राज्यों में हिंदी, अंग्रेजी और आधुनिक भारतीय भाषा और गैर हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी, अंग्रेजी और किसी एक क्षेत्रीय भाषा शिक्षण अनुदेश की भाषा होनी चाहिए। बोला गया कि जिस राज्य में हिंदी बोली जाती है वहाँ पर हिंदी बोली जाए, अंग्रेजी बोली जाए और एक अन्य भाषा बोली जाए। मगर जहाँ पर अंग्रेजी बोली जाती है वहाँ पर अंग्रेजी तो बोली जाएगी, हिंदी भी बोली जाए या पढ़ाई जाए, और एक अन्य भाषा जो उनकी मातृभाषा है वो भी, वो भी क्या हो, उनकी क्षेत्रीय भाषा को भी लिया गया, ठीक है। इस हिसाब से ट्राई लैंग्वेज फॉर्मूला का बनाया गया। यह निर्णय उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित कोठारी कमीशन की सिफारिशों के आधार पर लिया गया। तमिलनाडु सरकार ने इस सूत्र को नहीं अपनाया। तो किसने नहीं अपनाया ट्राई लैंग्वेज फॉर्मूला को? तमिलनाडु ने। इंपॉर्टेंट है कि किस सरकार ने, कहाँ की सरकार ने, किस राज्य की सरकार ने ट्राई लैंग्वेज फॉर्मूला को नहीं अपनाया। और आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जो त्रिभाषा सूत्र है वो किसने दिया है, किसने इसकी सिफारिश की, किसने इसके बारे में बोला, ठीक है।
नेक्स्ट हम देखेंगे ten plus two plus three शिक्षा पद्धति को अपनाना, कैसे कैसे ये शिक्षा पद्धति अपनाई गई। फर्स्ट पॉइंट है, वर्ष 1972 में शिक्षा सचिव और सार्वजनिक निर्देश के निर्देशकों के सम्मेलन में ten plus two plus three शिक्षा पद्धति को देश भर के लिए औपचारिक रूप से अपनाने की उद्घोषणा की गई। तो किस वर्ष में की गई? 1972 में शिक्षा सचिव और सार्वजनिक निर्देश के निर्देशकों के सम्मेलन में ten plus two plus three शिक्षा प्रणाली को देश भर में औपचारिक रूप से अपनाने की घोषणा की गई। 1972 याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, सामाजिक कल्याण मंत्रालय ने डॉक्टर पी डी शुक्ला की अध्यक्षता में इस पद्धति को लागू करने के बारे में सुझाव देने के लिए एक राष्ट्रीय समिति नियुक्त की। किसकी अध्यक्षता में? डॉक्टर पी डी शुक्ला की अध्यक्षता में एक क्या की गई, एक समिति गठित की गई, जिनसे कहा गया कि आप इस पद्धति को लागू करने के बारे में सुझाव दीजिए। ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, 1917 में स्थापित सैडलर कमीशन कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग को ten plus two plus three शिक्षा पद्धति का अग्रगामी माना जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। सैडलर कमीशन, हमने इससे पहले वाली जो लेक्चर था हमारा उसमें हमने सैडलर कमीशन देखा था, उसको जो ten plus two plus three शिक्षा पद्धति है उसका अग्रगामी माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग 1948 और 49 और भारतीय शिक्षा कमीशन 1966 ने भी अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष रूप से ऐसे सुझाव दिए थे। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का दूसरा नाम क्या है, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे एजुकेशन एंड कॉन्करेंट लिस्ट 1976। सन 1976 से पहले शिक्षा मुख्य रूप से राज्यों के अधिकार में थी। जो शिक्षा थी 1976 से पहले वो किसके अंडर में थी शिक्षा? राज्यों यानी स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में होती थी शिक्षा। यह अनुभव किया गया कि शिक्षा के क्षेत्र में जिस स्तर पर विकास और प्रसार किया जाना चाहिए वह नहीं हो पाया। तो ये देखा गया, अनुभव किया गया कि जो शिक्षा में जितना सुधार होना चाहिए, जितना डेवलपमेंट होना चाहिए, जितना विकास होना चाहिए उतना नहीं हो पाया है। अतः शिक्षा को समवर्ती सूची में रखा जाए ताकि केंद्र भी इस संदर्भ में अपनी वांछित भूमिका निभा सके। तो अब शिक्षा को किसमें रखा गया? कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया, जिसमें क्या होगा कि स्टेट भी अपना हिस्सा देगी, शिक्षा में अपना योगदान देगी, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी शिक्षा में अपना योगदान देगी। दोनों मिलकर शिक्षा पर काम करेंगे। पहले क्या था, 1976 से पहले सिर्फ राज्यों को भार था, राज्यों के ऊपर अधिकार था कि वो शिक्षा से प्रति कोई भी नीति बना सकते हैं, कोई भी निर्णय ले सकते हैं, मगर अब ऐसा नहीं है। अब जो शिक्षा है वो कहाँ पर है? समवर्ती सूची में है, कॉन्करेंट लिस्ट में है। तो अब इसमें क्या होगा, जो नीति बनाने का या फिर कोई भी निर्णय लेने का जो अधिकार है वो शिक्षा किसको है? राज्य को भी है और केंद्र को भी है। दोनों मिलकर ही क्या करेंगे, शिक्षा में नीतियाँ निर्धारित करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा को समवर्ती सूची में लाने का अर्थ है कि केंद्र तथा राज्य सरकारें दोनों ही इस क्षेत्र में नीतियां निर्धारित कर सकती हैं। नेक्स्ट है, इस संदर्भ में यह उल्लेखनीय है कि यदि किसी नीति के कार्यान्वयन योग्यता में कोई मतभेद होता है तो केंद्रीय सरकार का यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का निर्णय सर्वोपरि माना जाएगा। अगर कोई नीति बनाई राज्य ने और केंद्र ने, अगर कोई क्या हुआ, कोई डिस्प्यूट हुआ अगर दोनों में, तो किसका माना जाएगा? केंद्र सरकार ने जो निर्णय लिया है वो सर्वोपरि होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति, first national policy on education कब आई? 1968 में, 1968 में। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है कि first national policy on education कब आई? 1968 में। दूसरी कब आई? 1986 में। जो 86 की नीति थी उसको रिवाइज किया गया और उसको क्या नाम दिया गया? प्लान ऑफ एक्शन। कब किया गया रिवाइज, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जो 1986 की शिक्षा नीति थी उसको कब रिवाइज किया गया, किस ईयर में उसको रिवाइज किया गया, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे first national policy on education 1968। 24 जुलाई 1968 को भारत की प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित की गई। कब की गई? 24 जुलाई 1968 को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो first national policy on education थी वो के कब लागू की गई। तो कब लागू की गई? 24 जुलाई 1968 को भारत की प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित की गई थी। 24 जुलाई 1968 को क्या की गई थी? घोषित की गई थी। यह पूर्ण रूप से कोठारी आयोग के प्रतिवेदन यानी रिपोर्ट पर आधारित थी। जो 1968 की जो नीति बनाई गई वो कोठारी कमीशन जो था हमारा, उसकी जो रिपोर्ट, उसने जो अपनी रिपोर्ट में जो जो सुझाव दिए उसके आधार पर इसको बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, सामाजिक दक्षता, राष्ट्रीय एकता एवं समाजवादी समाज की स्थापना करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। बोला गया कि जो सामाजिक दक्षता होगी, राष्ट्रीय एकता आएगी और समाजवादी समाज की स्थापना होगी, ये हमारा लक्ष्य था। किसका लक्ष्य था? प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति का। इसमें शिक्षा प्रणाली का रूपांतरण कर टेन प्लस टू प्लस थ्री पद्धति का विकास, हिंदी का संपर्क भाषा के रूप में विकास, शिक्षा के अवसरों की समानता का प्रयास, विज्ञान व तकनीकी शिक्षा पर बल तथा नैतिक व सामाजिक मूल्यों के विकास पर जोर दिया गया। इनमें सब वही बातें की गई जो कोठारी आयोग ने की थी। जो कोठारी आयोग ने जो सुझाव दिए थे, जो बोला था कि ये ये बदलाव होने चाहिए हमारी शिक्षा प्रणाली में, उन्नीस में हूबहू वही बदलाव किए गए। ठीक है, वही वही लागू किए गए, वही चीज़ें हुई सारी। जैसा कि कोठारी आयोग ने बोला था कि जो शिक्षा है वो समान होनी चाहिए, यानी कि धर्मनिरपेक्ष होनी चाहिए। किसी भी बच्चे से उसके धर्म को, उसके जाति को लेकर के उससे भेदभाव नहीं होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन 1986। अभी हमने कौन सी देखी? 1968। अब हम कौन सी देखेंगे? 1986। फर्स्ट पॉइंट है, सर्वप्रथम सरकार ने तत्कालीन शिक्षा का सर्वेक्षण करवाया और इसको शिक्षा की चुनौती नीति संबंधी परिप्रेक्ष्य यानी challenge of education a policy perspective के नाम से उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित भी करवाया। केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों का ध्यान आकर्षित किया जा सके। सर्वप्रथम सरकार ने क्या किया, जो तत्कालिक शिक्षा का सर्वेक्षण करवाया, जो हमारे उन्नीस नाइनटीन सिक्सटी एट वाली जो शिक्षा नीति थी उसका पूरा सर्वेक्षण कराया। उसमें क्या-क्या चुनौतियां आ रही थी, क्या-क्या उसमें हमें बदलाव करने थे, वो सभी उन्होंने क्या किया, उसका सर्वेक्षण करवाया। फिर उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित भी करवाया कि केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों का ध्यान भी इसमें आकर्षित किया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, उन्नीस सौ छियासी की राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन पी ई ने भी काफ़ी सीमा तक कोठारी आयोग के प्रयोजन एवं अनुशंसाओं को ध्यान में रखा गया। कोठारी कमीशन जो था वो इतना अच्छा कमीशन था, जो दौलत सिंह कोठारी थे उन्होंने इतने अच्छे अच्छे सुझाव दिए कि उनके सुझावों को 1968 ने भी बहुत सारे सुझावों को उनको माना और 1986 ने भी बहुत सारे सुझावों को अपनाया। ठीक है, तो उनका इतना अच्छा उन्होंने सुझाव दिए थे। सबसे पहले जो शिक्षा नीति आई थी वो कब आई थी? 1968 में, देन 1986 में इसको रिवाइज किया गया। कब रिवाइज किया ये आंसर आप लोगों को देना है। और उसके बाद कब आई? 2020 में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली नेशनल एजुकेशन सिस्टम में संविधान की मूल धारणा एवं स्तर तक बिना किसी भेदभाव के सभी को समान शिक्षा उपलब्ध होनी चाहिए को वरीयता देने का सिद्धांत लागू किया जाना भी इसका घटक रहा है। ठीक है, एक स्तर तक बिना किसी भेदभाव के धर्मनिरपेक्ष। ठीक, बार बार वही बातें आ रही हैं क्योंकि इन्होंने क्या किया, कोठारी आयोग को ही अपनाया था। 1986 की राष्ट्रीय नीति को आने वाले समय का महाधिकार पत्र यानी मैग्ना कार्टा भी कहा गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मैग्ना कार्टा किसे कहा गया था, तो किसे कहा गया था? 1986 की जो राष्ट्रीय नीति उसको कहा गया था। इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं का निम्न रूप से उल्लेख किया गया। जो हमारे 1986 की जो राष्ट्रीय नीति थी उसके महत्वपूर्ण बिंदु हैं ये।
फर्स्ट पॉइंट है, महात्मा गांधी के विचारों के अनुरूप ग्रामीण विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। सेकेंड है, इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय की पद्धति पर मुक्त विश्वविद्यालयों और दूरस्थ अध्ययन पर बल दिया गया। थर्ड है, शिक्षा की सार्वभौमिक पहुंच, यूनिवर्सल एक्सेस टू एजुकेशन। जो शिक्षा है वो यूनिवर्सल यानी कि सभी को एक्सेस होनी चाहिए, सभी को मिलनी चाहिए, ठीक है, भी कहा जा सकता है। इसको समानता के लिए शिक्षा, एजुकेशन फॉर इक्वालिटी की अवधारणा भी कह सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य और मूल्यों पर आधारित शिक्षा पर बल दिया गया। शिक्षा के आधुनिकीकरण एवं व्यवसायीकरण यानी वोकेशनल एजुकेशन पर भी बल दिया गया। ये सभी जो बिंदु थे वो हमारे 1986 में इम्पॉर्टेंट थे, ठीक है। तो ये जितने भी बिंदु हैं इन सभी को आपको लर्न करना है अच्छे से, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। इन्हीं से क्वेश्चन आता है कि कौन-कौन से बिंदु इसमें, कौन-कौन से पॉइंट इसमें लिए गए, कौन-कौन से पॉइंट इसमें नहीं लिए गए। स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन भी इससे पुटअप किया जा सकता है। नेक्स्ट हम देखेंगे समान शिक्षा संरचना ten plus two plus three लागू होना चाहिए। इसमें प्रथम दस वर्ष की शिक्षा को आधारभूत पाठ्यक्रम यानी कोर करिकुलम माना गया, जिसके द्वारा राष्ट्रीय मूल्यों और वैज्ञानिक दृष्टिकोणों का विकास हो सके। साथ ही प्रत्येक स्तर की शिक्षा का न्यूनतम स्तर मिनिमम प्लान ऑफ लर्निंग विकसित होना चाहिए तथा गुणात्मक सुधार होना चाहिए। ये सब हमारी 1986 की पॉलिसी में बात की गई और इसको लागू किया गया। Ten plus two plus three स्तर पर छात्रों को उच्च शिक्षा का ज्ञान प्राप्त करवाया जाना तथा विभिन्न निकायों की शिक्षा दिया जाना, जिसमें चिकित्सा, न्याय, कृषि, विज्ञान एवं तकनीकी शिक्षा को प्रदान किया जाना, इसके राष्ट्रीय विकास की संभावना भी बनती है। तो क्या हुआ कि हम ten plus two plus three स्तर पर जो शिक्षा देंगे उसके साथ साथ बच्चों को कौन-कौन से शिक्षा देनी चाहिए, मेडिसिन की, न्याय की, एग्रीकल्चर की, साइंस की, टेक्नोलॉजी की, इन सब की शिक्षा भी बच्चों को देनी चाहिए। प्रत्येक जिले में एक नवोदय विद्यालय को स्थापित किया जाना, जो कि बाकी विद्यालयों के लिए आदर्श विद्यालय होगा। 1986 में बोला गया कि एक जिले में एक नवोदय विद्यालय भी स्थापित किया जाना चाहिए, जो कि जो और विश्वविद्यालय होंगे उनके लिए आदर्श विद्यालय माना जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, उच्च शिक्षा को सुलभ करवाने के लिए मुक्त या खुले विश्वविद्यालय ओपन यूनिवर्सिटी की स्थापना करना। आजकल बहुत लोग ओपन यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म है अपनी पढ़ाई को जारी करने के लिए, ओपन यूनिवर्सिटीज़, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को कानूनी अधिकार प्रदान करना ताकि निम्न स्तर की तकनीकी संस्थाओं को बंद किया जा सके तथा उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान करने वालों को प्रोत्साहित किया जा सके। तो ये एक क्या बनाया गया, एक परिषद बनाया गया, भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद। नेक्स्ट पॉइंट है, परीक्षा प्रणाली और मूल्यांकन प्रक्रिया में सुधार किया जाएगा। जो भी हमारी परीक्षा प्रणाली है उसमें क्या होगा, मॉडिफिकेशन होगा। जो मूल्यांकन प्रक्रिया उसमें भी सुधार किया जाएगा।
शिक्षण शिक्षा में सुधार हेतु प्रत्येक जिले में जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान यानी डाइट स्थापित करना, कुछ को सीटीई में उन्नत करना तथा कुछ को सीएएसई में समुन्नत करना आदि। साथ ही राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षा परिषद एनसीटीई को स्वायत्त दर्जा देने की बात की। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि एनसीटीई को एक स्वायत्त निकाय बनाने की बात की गई, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली में कुछ और सुधार करने के लिए एक नया दस्तावेज प्रस्तुत किया गया, जिसको प्रोग्राम ऑफ एक्शन पीओए भी कहा जाता है। अब ये पीओए किसे कहा गया? जो 19 ओके पीओए किसे कहा गया? सबसे पहले जो हमारी नीति आई वो कब आई? 1968 में, फिर आई 1986 में। जो ये नीति थी इसको क्या किया, मॉडिफाई किया गया दोबारा से। तो जब ये मॉडिफाई की गई, जिस सन में की गई वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। जब वो की गई तो उसको नाम किया गया प्रोग्राम ऑफ एक्शन, ठीक है। वो जो जब मॉडिफाई की गई 1986 वाली पॉलिसी, उसका नाम दिया गया प्रोग्राम ऑफ एक्शन। तो ये अब हम आगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे हम प्रोग्राम ऑफ एक्शन क्या होता है और 1986 की जो पॉलिसी थी उसमें क्या-क्या बदलाव किए गए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे हैं उनका आंसर भी आप मुझे कमेंट करके देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। Stay connected, stay healthy, thank you.